यूपी में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नए प्रस्तावित कानून पर बड़ी बैठक की। मुख्यमंत्री ने कहा कि खाने के सामान की पवित्रता बनाए रखने के लिए कठोर कानून जरूरी है। इसे यूपी में जल्द लाया जाएगा।
तस्वीरें भले ही अलग अलग जगहों की हों, किरदार भले ही अलग अलग हों, लेकिन इनकी हरकतें एक जैसी हैं। अगर उत्तर प्रदेश में आगे किसी ने भी ऐसा करने की कोशिश की तो उसकी शामत आनी तय है। यूपी में खाने पीने के सामान में गंदगी मिलाने वाले अब बच नहीं पाएंगे। इसके लिए यूपी सरकार ने जो ब्लूप्रिंट तैयार किया है, हम आपको उसके बारे में बताएं उससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का 19 सितंबर का यह बयान देखिए, जो सरकार के सख्त फैसले का पहला सिग्नल था।
यहाँ पे जो मिलेगा कम से कम वो हापुड़ वाला जूस तो नहीं मिलेगा ना, या थूक लगा करके वे रोटियां तो नहीं मिलेंगी, या तो शुद्ध मिलेगा जो भी मिलेगा।
योगी आदित्यनाथ ने पहले गोरखपुर से इशारा किया और ठीक 26 दिन बाद बड़े एक्शन का श्री गणेश भी हो गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में अफसरों के साथ बैठक की और खाने पीने के सामान में गंदगी की मिलावट करने वालों के खिलाफ कानून बनाने की तैयारी शुरू हो गई।
ये प्रकाश में आया है कि विभिन्न प्रकार से उसको दूषित करने का प्रयास किया जा रहा था। कई वीडियोज में हम लोगों ने देखा है। उसके लिए जो भी आवश्यक कानून है उसको बनाने का हम लोग काम करेंगे।
मानव अपशिष्ट मिलाकर खाद्य पदार्थ बेचने की छूट उत्तर प्रदेश में किसी को नहीं दी जाएगी।
खाने पीने के सामान में गंदगी की मिलावट को रोकने के लिए फिलहाल दो अध्यादेश लाने की तैयारी है। इनमें एक होगा उत्तर प्रदेश छद्म एवं सौहार्द विरोधी क्रियाकलाप निवारण और थूकना प्रतिषेध अध्यादेश। इसमें खाने पीने के सामान में गंदगी करने वालों पर सख्त कार्रवाई का प्रावधान होगा। दूसरा अध्यादेश होगा Uttar Pradesh prevention of contamination in food. यह अध्यादेश ग्राहकों को यह जानने का हक देगा कि खाना कहां बन रहा है और कौन बना रहा है।
जो योगी सरकार जो लेके आ रही है बहुत अच्छे कानून लेके आ रही है।
एक वर्ग को जानबूझ के टारगेट करना है।
इस तरीके के मिलावटखोरों के प्रति कोई नर्मता नहीं बरती जाए।
एक नया कानून लेकर आए दुकान के ऊपर प्रेशर बनाने की। हमारा अधिकार ही सुरक्षित होगा।
योगी सरकार के संकल्प पर सबकी अपनी अपनी राय है, लेकिन खाने पीने के सामान की शुद्धता को लेकर जो बात शुरू हुई वो विशुद्ध राजनीति तक पहुंच गई। BJP ने इसे दूसरे राज्यों के लिए नजीर बताया तो समाजवादी पार्टी भड़क गई।
सरकार से चाहिए हमारे धर्म खान पीन के लिए भी मुझे रक्षा करे, कोई भी राज्य की सरकार हो, यूपी की सरकार को धन्यवाद।
खाने में थूक मिलाना, ये करना वो करना, समस्याओं की चर्चा न कर सकें, इनकी नाकामयाबी पर चर्चा न कर सकें, इसलिए इस तरह से अनाप शनाप बात कर रहे हैं।